कि यह धुर के स्वेक् Weihn kalauú प्प्ट were उसी तरीके से सुरे नूर-कर्ण की सब कौशीज करें आप ज़स्व शिवक्त करिए डोनों भी दिनदगी में घजब मरने के बाद ही जाब डोनों को इजनिल्लाई ताला एक साथ आ रहे हैं सुछानलाई जरूर एंजॉय करें अल्लाई तालाई पूसको सीखने का समझने का मौसका ता फर्माई जिन्दगी में हमारे लिए इसके जरिये से तश्कीर करें चलें आयतों की तरफ आते हैं जो मौदू हमारा चल रहा है वो है दला करने का मौखा है था लात अला फोले तदबू करो हमने तदबूर करना शुरू कर दिया था जमीन और आस्मान पर आज लात अला फर्माते हैं एक्जामपल को गौर से सुनो क्या है जिनमादूदों को तुम खदा को छोड़ कर पुकारते हो वो सब में कर एक मखी भी पैद तो वहां पर रखते हैं कि आइडल के सामने वगराइब करें निदा निदेन की अंदर मासूम हैं उनको पता भी निदेन के मजारों पर क्या किया जा रहा है तो वह स्कॉलर्स बताते हैं वह सोईवे आडियल्स की थजबीखते हैं वो सोड़ेड़ों के जैसा उनको उसकर रहें, नॉन मुसलिप्स खड़ाओं को जो हना, खड़े करके जो हना, उन लोगों को इबादत कर रहें, तो उन लोगों के सामने अगर जियारत के तौर पर, यह क्या नाम बोलते हैं, वो सब चीजों के टेम पर, जो हना, रखती मिठ हो सकते हैं, जो एक मक्ही भी नहीं उडा सकते हैं, आगे लगों के बोलneत ये किसा एक हम लोगे पंड़ते रहाना, और बो साहरत के आ हैं, और एक धनती एक सुर्क जैसे जो से क्या बहुंगे एक शिर्क जैसे कमजोर चीज की तरफ माल, वही नहीं सकता, मुमिन हमेशा कलमन होता है, तोहीद के दलायल देखकर आल्ला की तरफ सरेंडर करने माला आथा, तो मांगने वाले भी कमजोर, जिसे मदद मांगी जा रही है, वो भी कमजोर, इन लोगों न आपको पहचानी जैसा कि इसको पहचानी का आख आ, कितने दर्द के साथ यह जिम्ला करें, वमा गदर लाहु आखाडरी इनल्हा लकवी न अजीज, बिटे तुम्हार को मां की खदर इस नहीं है, बिटे, तुमां को मालु इस नहीं है, मां क्या चीज़ है, हम नहीं बोलत جملے کے ذریعے سے اللہ تعالیٰ مجھے کر رہے کہ اگر ہم کسی شرک میں مولویز ہیں ہم کسی اور کی رضا کی زندگی گزار رہے کسی اور کے طریقے سے زندگی گزار رہے تو اللہ تعالیٰ برہیں تمام چیزیں کے خدرت رکھنے والا میں اتنا قوی ہوں میں اتنا عزت والا عزیز ہوں لیکن تم نے میری خدر ہی نہ جانا اللہ کا خدر کیسے کی جاتی ہے توحید کے ساتھ صرف اور صرف اللہ کی عبادت کی جائے لا الہ الا اللہ اللہ تعالیٰ ہم اس کا قلب میں کہاں خدر کرنے والا بنا دے اور اللہ سبحانہ تعالیٰ کی دین کی خدر کرنے والے بنے حقیقت یہ ہے کہ اللہ اپنے فرامین کی ترسیل کے لیے ملائکہ میں سے بھی پیغام رسا منتخب کرتا ہے اور انسانوں میں سے بھی اور وسیر ہے جو کچھ اس کے سامنے ہیں جو کچھ ان کے سامنے ہیں اسے بھی وہ جانتا ہے وہ اس سے بھی واقف ہے سارے معاملات اسی کی طرف प्रुजु होने वाले हैं अब उनका पंगा कैसा तरीखे वो लोगा क्या बोलते थे अरे तुम एक इनसान होगा हमारे सामने इस तरीखें से बता रहे हैं यानि वो लोग कोई सूपर जो हैना मखलूख एक्सपेक कर रहे थे यानि तो एक आसमान से परिंदा आना या फरिष आसमान फटना इस अन्नी उज्वल चीजा जो हैना एक्सपेक कर रहे थे तो जो भी मुसल्म जो भी इसलाम का पेश करेवे हैं वो इनसान ही थे जितने भी पेगंबर आये हैं वो तमाम इनसानों में सही रोल मॉडल के तौर पर आल्ला ने हमारे लिए भेजा है और अब द सकती है उनको हम एक एक अलग मखलूख के तौर पे ने देखना हां मौला ना वहां दिखे ते मार्कित में मौला ना शॉपिंग भी करते हैं इस तरीखे से जो हमारा एक इनसान मतलब कोई अगर दीन का काम कर रहा तो वह इन बश्री कमजोरियां से खतम नहीं हो सकता वह घ लेकिन अकलमन क्या है अपने खूबियों को भारता है और गफलत वाला इंसान अपने आपको दुबो लेता है और वह अपने आपको सुधारता ने बैट इस डानलड डिफरेंस जो अच्छे और बुरे मियुमन के डिफरेंस पे होता है चले आखरी आयते हैं 77 और 78 में ला सच्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च् ताला ने सुरे बखरा में भी फर्मा दिया है और कुंतुम खेरा उमते न खरजते लिन्नास बोलकर अल्ह ताला ने सुरे अलिम्रान में भी बड़ा और आज जे उमत ग्रॉस लेवल पर हम सब सेलेक्टेड हैं बट अल्ला ताला फिर उसमें से भी जिसको जुम्मेदारी का और नुमाइंदे बनाकर लोगों को कुरान की तरफ जुनाएं परहत्व म्यूट होगे तो आजर जुनाः का प्राइब कुछए उसमें से हमको बेनिफिट मिलता तो लाथ आला से हम भी पहोताज हैं करिके तो आखिरत में तो आजर जुजन वन का स्पैशाल ही रहेगा. अल्ह ताला के right side में रहेंगे, अल्ह के आर्श के साएं में रहेंगे, अल्ह ताला उनको विजली की तरह जो हैंना फुलसरात पर cross करेगा तो ये अजर जाय होने वाला है. अल्ह ताला हम सब को इसके काम के चुन ले और उसका बदले, अल्ह ताला हमें करके तो लोगों के लिए आसान ही पैदा करो तुम लोगों के लिए फार्ला हमार को विसके उता करते हैं चाहे घरों में हो चाहे माश्यolution में हो चाहे बड़े लेवले लेवल कर हैं तो पहले आप पर हम धिन का काम कर रहा है तो पहले छूटी-छूटी निकियों हो यह नए रिलीजन से हमारे पस हो तो तो यह यूसिरो वह तुम आसानियां पैदा कर। दीन आसान है अलाथ तुम पूरे दीन यह हम क्या समझते हैं दीन बड़ा मुश्किल काम है यह तमाम चीज़ आंगर हम देखे तो दीन कितना आसान है पैदा हुए जब कोई दिन को बिलकुल आसान करदिया है ना पैदा होने से पहले ना पैदा होने के बाद ना शादियों में न मरने के बाद ये events होते हैं जो हम अपने आपको बोजल बनाने हैं बेटियों के खतल में इन events का बहुत बड़ा रोल है फीमेल फिटिसाइड में इन E1 کا کیا ہوتا خوشی ہے کیا ہوتا خوشی ہے آپ کے لیے کیا بھی نہیں ہے لیکن کئی لڑکیوں کی خوشی کا یہ کیا بھی نہیں ہے اللہ تعالیٰ اشعالت فرماتے ہیں کہ یہ دین بہت آسان اس پر کوئی تنگی نہیں رکھیے میں اور آپ لوگوں کی گلے دبانے کے حد تک تنگ نہیں کر دیتا یہ نہیں کرے وہ نہیں کرے یہ تریخہ کار یہ غلط تریخہ کار اسلام کا تریخہ ہے ہی نہیں اگر آپ لوگ مسلم ہو کر بھی یہ مطالبات کرنے والے ہیں तो एक लिस्ट हम दीन इसलाम की रिचोल्स नहीं फॉलूग कोई और दीन के किसी और मज़भ की चीज़ों को हम अपने दीन में लाकर उनके पर टॉर्चर करने लगें और या इस तरीख दे मुतालिबा करें एक लिस्ट इस नॉट पाट अब दीन क्योंकि अल्ला तो सफ वाज़ें में बोरें कि दीन में तुम पर कोई तंगी नहीं रखिंगें लाज पैदा करे लाज हमारे लें लिए असञा करे और हम लोगं के लिए आसनिय पैदा करने माले दने ने तुम시면 से बहते ही जो तुम लोगों के लिए आसनिया और फैर का बास क्रिश बर抗दूने जिसी बच्चियां अपने आपको खतल करने पर आमधा हुटा हुझाür किसकी जुम्मेदार हैं, कौन जुम्मेदार हैं, हमारा कुछ भी नहीं है, हमारी खुशियां हैं, और हमारी एक एच है, हम किसे लोगों को इस चीज़ का बाज बना रहे हैं, देख लें, आला ताला अगे शायत परमाते हैं, खायम हो जाओ, अपने दीन बाप इबराहीम की म मुस्लिम रखाता हो, और इस पुरान में भी तुम्हारा नाम मुस्लिम है, ताके रसूल तुम पर गवा हो, और तुम लोगों पर बस नमाज खायम करो, जगा दो, ल्ला से वाबस्ता हो जाओ, और ये है, और है, है तुम्हारा मॉला, बहुत ही अच्छा है, वो मॉला, औ बहुत अच्छा कारसार है, और वो हुआ मॉला को, वो हमारा दोस्ट बनने की फ्रेंशिप रिक्वेस्ट, ल्ला मुझे और आपको हमारे ताइन है, तुम्हें बता रहे हैं, कि ये ये क्वालिटीज करते हो, नमास खायम करते हो, जगात देते हो, और अल्ला ही का होकर रह जाते हो, ल्ला ही के मताविश जिंदेगी को जाते हो, तो हम ल्ला की फ्रेंशिप को एकसेप्ट करने वाले होते हैं, अदर्वाइस हम ये जद्धे जिन्देगी नहीं इख्यार करें, ला-इल्मी की वज़ए से हम जो हैं इसके इंकार करने वाले ना बन जाएं, क्योंकि लाही सबसे बड़ा मददकार है, ला-इल्ला इसका अगदा करने की तौफिक अद्धा फर्मार, बहुत सी आयते हैं अभी हम पढ़ कर रहे हैं सुरह हाज में भी हम पढ़ने वाले हैं, आयात 13-14 में इसके तालुक से, बच्चे की पैदाश के तालुक से, ला-इल्ला जो कुषिश करेंगे, पहले वो PPT इंशालला, अनमसरच, प्रीस, वो स्लाइडस लगागा प्रीज, झाल झाल आवाज नमारी बंद हो गई जी जी सारी मों सबको म्यूट रखेते शायद मेरा भी म्यूट हो गया था जज़ा के लोखेर तो चलिए फ्लाइट्स की तरफ देखते हैं अपनी सेर अपने मा के पेट के अंदर के नाम से हम आज मोज़ने के लिए रखा है बहुत इंटरेस्टिंग मौजू है हर कोई अपने आपको इमाजिन करें मैं अपने आपको सुच्छें के एक दिन हम कुछ भी नहीं थे हम कुछ भी नहीं थे हम मां के पेट में एक नुक्ते की शकल में थे वहां से हमारी शुरूआट होती है चलें देखते हैं बहुत हैं इन सूरह में कुरान की रौशिन में क्या पहले तो embryology है क्या उसका definition क्या वहले तो development of an embryo याने कि जो यह जो मेल एंड फीमेल गैमेट होते हैं मांकर रहम में यानि मांके ओवम यानि एक को और मेल के जो स्पर्म रहता उन दोनों के पर्टिलाइजेशन की वज़े से दोने की मिलें की वज़े से जो जो जाइगोट को परमेशन होता है वो जो है ना फिर एंब्रियो कहला है तो इस स्टेडी को क्या बोलते है तो पुरान में इंब्रियोलोजी के तालुक से बहुत ही एक्यूरेट डिस्कृप्शन बताया गया है उसके स्टेज़ेशन के दौरान में और जो है ना डेलेवरी तक के जो है जो जो स्टेज़ेस होते हैं वो अल्लाह ताला ने इसमें बया अच्छा यह है यह प्रॉफिट मुहमद स्लेलाह वलेवससलम के पहले यह यह कुरान के आयते नाजल होने से पहले और यह साइंस जो रिसर्च हुई है 17th century में जो है ना 17th century में जो है ना हमारे माइक्रोस को पेजाद हुआ जो के जिसके एजाद के बाद में जिनलगी के य उसने 17th century में यह चीज को एजाद किया माइक्रोस्कोप को उससे पहले दुनिया के बहुत सारे राज हमारे जिंदगियों से पोशीदा थे तो लेकिन यह जो हमारा है 7th century का है यानि 680 यानि 600 century के जमाने में यह बातें बताई गए हैं जो करान नाजल किया गया उससे पहले पहले किया बिलीफ होता था, एरिस्टोजोड़ के जमाने में एक चोट आदमी रहता, और मा के रह में चले जाता, और वह जोटा आदमी एंड़ जाता है, यह था आप टासवल हुआ नहीं सब्हों है, यह था, श्यमिश जावर्णन पनांन आ पाता जया हैं यह profitable झानग मै तो वह भी नहीं थे तो यह थोड़े बिलीव से उस जमाने के लेकिन खुरान में अल्रडी दिख्या हुआ था लेकिन जो साइंट भी नहीं बिलीव करते थे उनलों भी तलाश में तलाश में तो आगे देखते हैं नेक्स स्लाइड में क्या क्या अखायत से बुजड़ते हुए वह गर दराफ एंब्रियो हाज बिन इमाज़े बैंडलाइडो विक डी विक नीवलकर एक जो सैंटिस था फिफ्टीं सेंच्वेरी में वह जहना यह समझता था कि एक छोटा इंसान रहता है यह जाकर पुरा जाकर जो है ना इंसान क सेवंटीं सेंच्वेरी में जो है ना जब यह जात हो गया था उसके बाद पता चला कि आप सपर्म एंड वंज है ना मेल फीमेल गामेट यूटिलाइज यानि फर्टिलाइजिशन होने के बाद में यूनाइट होने की वज़ए से में एक बच्चा जो है ना तश्कील पात को डेमॉलिश हो गया और नया जो सेंचरी नया जो रिसेर्च हुआ था उसके मताबिख इन लोगों ने फिर फर्दर रिसेर्च करना शुरू कर दिए आगे देखते हैं फिर क्या हुआ आप चाहां कुरान जो अल्ला स्भाना ताला ने जो नाजिल की है वह कुंदे रहे प मुझे और आपको मां के पेट के अंदर के माइक्रोस्कोपिक स्ट्रॉक्चर्स के बारे में और कैसा बच्चा बनता है अभी इनको पता भी ने चलता लेकिन वहां पर खुरान में अल्रेड़ी पता चल चुका था कि मुसल्मान जो ना इसी चरीखा से सेंटिस यह ना जानते थे फिर अब आप जो आयत नाबर चौदा में ने देखिए अल्ला तला इसमें क्या फाया फर्माते हैं कि तर्जमा निकार्टी हमें आयत नमबर तेरा में लाह ताला इशाद परमाते हैं आला ताला 12 में इशाद फरमाते हैं हमने इनसान को मिटी के सुच से बनाया फिर इसे एक महफूस जगा टबकी वी बुंद बुंद में तब्तिल कर दिया फिर इस बुंद को लोट्रे की शकल फिर लोट्रे को बोटी बनाया फिर बोटी की हडियां बनायी पिर हडियों पर जोस चड़ाया फिर इसे एक दुसरे ही मखलूँ च़ड़ा कर दिया फिर पस बड़ा ही बाबर्कत है अच्छा कारिगर है और फिर इसके बाद तुम को जरूर मरना है तिर खायमत के रोज यकीनन तुम उठाए जाओगे यानि हमारा प्रेजेंट हमारा पास्ट हमारे फ्यूचर पूरे इन आयतों में बताए गया है अगर हम प्रेजेंट पर और पास्ट पर बिलीव कर रहे हैं उससे ज्यादा स्ट्रॉंग बिलीव हमारा लेकिन खुरान ने इसको हम सब को बता दिया है और अगर मिटी से कैसा पैदा हुआ बले तो इसके मुफसरीन भी इसके तश्कील देते हैं कि everything what we eat जो जिसम का हिस्ता बन रहा है मा के या बाप के जिसम का हिस्ता बन रहा है सोर्स जमीन से आते हैं पहली तश्किल भी हमारी जीसम का एक भी खतरा बन रहा है या जिसम का मादा बन रहा है जा ऑम सावव हम मता बनता है उसका जो बेसिक सॉर्स आफ नर्जी है जो कि बनने का न्यूarnos है वो जमीन से पादा किया गिए जो पीर और सीने के बीच से निकलती है, जो के सुरे तारिष में ने इस इस बात को वाज़ कर दिया है। सुरे नहल में बिभी हमने यह बात को पड़ कर आएं कि अब हैं अब साइकल्स हमारे चलते वे चलते वे रहें साइंटिस की तरफ लेकिन पहले जबता दिया कि एक लिक्विड मादा होता है जिसकी वज़े से इंसान जो है ना तखलीख की बेसिक शकला दिया तो फस्ट थाउट इस बेसिक इंग्रीडेंट हमां को खुरान से बता चल गया अभी उस जमाने के लोगों को इस पर इमान लाने के लिए बहुत ज़्यादा सोचना पड़ता था तो जैसा जैसा साइंस हो रही हमारे इमान का इजाफा बनना चाहिए हम यह नहीं सोचना कि अरे हम इतने सालां के बाद बनें लेकिन वो आयतों को जो उनों कंफ्यू स्टेज मे सब्सक्राइब काई में वीचार समझे होंगे लगिन इसकी सही तचरी आज इस जमाने में में आपने आंपना से देख रहें अगे जो आने वाले हमारी नसले करेंगे तो दिन के बाद दिन टेकनोलिगी के साथ और इस तहकीक के साथ हम जूर नहीं हो ना हम इसलाम से हम पहले तुम अलओ नुत्फ की शक्षिक के स्क्षाया वालह को मैं स्प्विस्वास ते लगा इसरो पूरे चलिए लगा दी यह पूराइव हैति यहete है है यहां पर दखीजे एक शकल है उसके बाद में फिर वो लीच ब्लेट क्लॉट की शकल में आ रहा है फिर लंप अफ जो है ना ब्लेट क्लॉट अलग का तीन माने है अलग के माने तीन है उसमें तीन की माने में से एक माना क्या है मालू है तीनों माने लेकिन यह लेकिन यह अ तेनों आज रीस में मतलब होता है मतलब होता है एक हconomy महाने में लेज के खिया यह कहों है तो अगर देखा गया थो में चोख लैज स्टेजग में जो शकल अज़र आती philosopher एक ब्लेट क्लॉट की नज़रा आती है साइंटिस जिसका नम है जॉन एलन से दाइट ट्रीटिस इस जिस लाइक सस्पेंडेड मेटीरियल इंड़ एंब्रियो यानि यूट्रेंड वाल से जो लटका हुआ चीज आती है वैसा नज़रा आता है जब थार्ड वी था उसके या यानि लीक हो जाता है यानि अबोर्शन हो जाता है सब स्कॉंटेनियस होता है और उसको उस पार्टिकल्स को महसूस भी निकलने के बाद ना अंदर हाथ दाल कर या या मशीना दाल को उस जमाने में देखने का तरीखा पारता सुभान अल्ला तो आप देख लीजे जो इसके बाद में देखें लंप आफ फ्लेश की तरह वह बन जाता है फिर उसके बाद में उसमें हड्यां चड़ाए जाती है अगर जो अगर प्रोफेसर की नोरे बोलके बहुत बड़ा एंब्रियो लोजिस्ट है और फिटोलोजी के बारे में बहुत सारी बुखली है बद जाकर उसको पता चला अरे मिया तुम आप सेंटिस्ट रिसर्च कर ले ते बैठी है अठ्रा सो सेंचरी में आकर हमारे पास पहले से चौदा सो जो है इस वी में ही यह तमाम चीजें चार्सो पांसो साल पहले उस जमाने में अगर रिसर्च किया गया तो आज को तो डेट के दार्क स्टेज में थी यह मैं बताना चारी थी फिर यहां पर पूरे चीजों को आयतों की रिफरेंसिस के साथ पहां पर बताए गया है और यह तमाम चीजें पता नहीं चल सकती थी एक अजमी एक जो है ना उमी शक्स जो पढ़ना और लिखना नहीं जानते थे उन्हों न यह तमाम चीजों को बताया है तो की तुमोरे डिस्क्राइब कर से डिस्क्राइब करते हैं उनका कोटेशन है मैं इंशाला स्क्रीन चौट पर भी बैशती हूं कि उन्होंने बताया कि इतनी अंदर की स्टेडी और इतने ज्यादा बारिकियों से स्ट्रॉक्चर जो क्योंकि उन्हों में पूरे कर लेट कर लेके समझ कर फैस णिंदर बारिक-बारिक कितने हमल जाय करके कितने मशीना लगाकर थे चीदों को देकर जब इन्हों पहुंछे जब उन्हों जब उन को पताचला के नहां खौनान भी थालिए की सब्स्पेंध है तो आगे देखते हैं और भी इसको वाज़े करने वाले हैं यह जो नित्पा है स्ट्रॉक्चर है जो आ अला ताला ने खुरान में जो डिस्क्राइब किया है उसके तालुक से यह स्ट्रॉक्चर है वो कोई भी जो है ना एक लिक्विड मादा दिखता था कैसा दिखता है सेम स्ट्रॉक्चर है उसको बता दिया गया आगे चलते हैं नेक्स स्लाइड में अलागा के मोड मैंने समझा दिया है यह तीनों स्टेजस में जो देखा गया है और इसकी टेल जो जो फर्टिलाइजिशन जो हमारा एंब्रियो रहता है अंदर उसको देखा गया तो उसकी जो उसको भी कंपेर करके साइंटिस बताएं कि वह उसका मुह और उसकी दुम भी एग्जैक्ली सेल डिविजन होते जब कैसा दिखता है उसकी दुम भी अगर आप देखें मैं इंशालला पिक्चर करते हूं कंपेर करके दिखें ना सिर्फ ग्रॉस्ट्रॉक्चर बटके इसक तो यानि चिपकता है तो वह लटकता हुआ शकल बन जाता है अलग भी है लीज की शकल भी है लटकता हुआ भी है कुन का लोथड़े की भी उसमें जो है ना शकल नजर आ रही है तो तीनो लिहास से अला तला एक वर्ड यूस करें सची ग्रेड लैंग्विज अरबिक इस तीनो वर्ड को तीनो स्ट्रक्चर को जो बाद में मैक्रोस्कोप से पढ़ता चला एक वर्ड में अल्ला बोलगी अलग अब ढूलने ते बैठो रिसेर्च करो जो जिता तदबर करेंगा उन्हों ताहीं माल लेंगा और उन अल्ला के उत्ता खरीब है अफलाया तदबर उन स्केलिटन स्ट्रक्चर है तो यह लीच का स्ट्रक्चर है इसके पार्ट्स आप लोग देख लीजे जो लोग मेडिकल रिलेटर है मुस्टली वह लोग समझ रहे होंगे बैलो जी के जो एक्सपर्ट होंगे वह लोग भी अच्छे से समझ सकते हैं देख लिए अल्ला ने य इसे रुका कर पूरे आयतों को समझने के क्लिए करी हूं क्योंकि आगे आगे सुरे जमर में भी आने वाला ही चीजें और सुरे सजदा में भी आने वाले सुरे नहल में भी बहुत जगा ला ताला ने इस चीस पर हमारे तुम क्यों इत्ता करते भी तुम थे क्या मां के पे स्टेज फिर थोड़ा सा जैगोडिक स्ट्रक्चर फिर जाके थोड़ा सा गोष्ट लहमाना शुरुआ हड़ी बनी बना और भी इसका और भी डीप स्टेजी है बट वह टूमच मेटिकल टेर्मोनलोजी में है लेकिन हम आज आम कुरान स्टुडिन के इतना देकर हम समझ सकते है कि बेशक ये खुरान मेरे रब आलमीन की तरफ से है दो चीजें उसने बताई है उस पर भी हम इमान लाते हैं जो चीजे हमें सब अजमें नहीं आती हैं उस पर भी इमान लाते हैं जो पास्ट में बताई है वो भी निशानियों को हम तसलीम करते हैं हमारे अत्राफ की न जिन्दगी में सुस्थ ने करें, इस तमाम चीज़ों को तो हम समझ लिए, एक नया नुक्ता जो इससे में और मैंने समझा है, वो आप लोग बतार हो, कि हम थे क्या, हमारे बिना जाने के हमारे माबाप को अल्हा सुखाना तल्हा खैर और आफित से रहके, अल्हा उनको इस निडेखले से, ला आने के मेहने के टर ऐने कड़ा फास पस पता भी नहीं चल कूंस थे, मांके में पेडनेसी है, इस पयम्हें ब अख़्ात बादे जाता है और पात मैं पता चाहता है, दो महने के बाद dos, पास पता नहीं Özारा, इक किता सिंपल माह होता। तो मांके और हम जब मा के पेट में थे, हमारे जो अभी हम अपना पास दे कर आ रहे हैं, एकदम मासूम सी जान, मासूम सी जान, कमजोर सी जान थे, ना हमारे हाथ में, किसी के हाथ में रिंग दिख रही क्या, किसी के नाक में दिख रहा, कंगन दिख रहा, हार दिख रहा, बिफोर डेलेवरी बाटर रप्चर होना जिसको बलते नेका बिफोर दैट अंदर और बाहर के सबढ़ना बिफोर डेलवरी साथ महने से जो बच्छे को जाना जाती उनने सोच रहता बच्चा सोच भी बीकरता बच्छा ब्लिंग भी करता है बच्छा जोना हाथ पैर भी माना शुरू कर देता है तो सुभान Allah बिचारे को अगर सोच आती मैं बाहर कैसा जाओं बाहर कैसा निकलों सोच सोच को चुने गूत को मर जाता था नौजब लाला सबको मैफूज रखे लेकिन एक बात बता रहो हमारा ओवर्थिंकिंग ओवर्थिंकिंग जो हैना हमारे लिए बहुत जाद हुशाने तवक्कल अल्ला हर तरफ से if we are feeling we are sealed if you are feeling we are trapped अपोई भी रोश्नी का जरियाने किता अंदेरे में अल्ला ती प्यारी शकलता है इतना प्यारा हर सेल दिल के टिशू को दिल हार्ट टिशू सी चाना है महाँ पर विस्रेल टिशू सेंबल ते मोई चाको लगना है लिवर पर लिवर की टिशू आख लगना है तो आज बी अगर हम किसी परेशानी में रबुल आलमीन इस पर खादिर है कि वो रोशनी की पिरन आए लेकिन वो वक्त हमल का वख्त वज़ा जिसको बलते हैं डिलेवरी वक्त वाने का इंतिजार करने है अनलेश एन इंटिल वो हमारे दिन जगी में आता नहीं हम चेंजर हम देख भी ने पाते हैं तो अल्ला पर तवक्त करना है जिसे मासूं बच्चे की शकल में थे जब हमने तवक्त किया है तमाम चीज़ी सरेंडर करके मौज मस्ती में आराम से मां के पैट में थे अल्ला त न दो के दर और त्माम से करना है एक सिर्फ और सिर्फ अर्द करना है उन्के लिए हम महिसुस करें यह puntos करें एक सब्सक्राने कि कोशिश करें तो यह सारी चीजह हैं फädliestर हम technical प्रेसे कृश्ड़ में धुस्चा चीक है तो के टाम बहुत हो चीगा है अल्मस्ट बिएम्मस कुछ चीज छूट गई ही क्या देखना चाहिए नेक्स स्लाइट प्लीज चले इंशालला अल्मुस्ट कवर है और एक पीपीटी रेडी है इंशालला अलग मोखे पर देखेंगे वह एक अलग सेर है और अबॉशन के तालुक से भी अल्हम्दलिल्ला मावाद है मतब चीजे ह इंशालला मोखा आथा तो हम उसको भी डिसकस करने के कुश्ट रखेंगे तक्रीबन हमने आदा गंटा तद्दबूर पे लगाया है ल्ला सुछाना अग्णाला हम सब के हर लंगे के बदले बहुत सारा अजर दे ल्ला सुछाना अग्णाला हमारे इमान को मजबूत कर दे ल्ला सुछाना अग्णाला हमारे हालात में आसानी आता फर्मादे ल्ला सुछाना अग्णाला हम सब को बुरे हाला से निकाल कर अच्छे हाला की तरफ नगा दे ल्ला समा की पेट में समा देता है मादर की कोच्छ से निकाल कर ल्ला सुछाना अग्णाला हमें अपने अप एक मिनिट का ब्रेक लेते हैं जब तक तिलावत सुन लेते हैं प्लीज अनुस्त अल्ला तला आपको जजाए कर दें सुर्य मुमिनीन के तिलावत प्ले करिये आयत 15 तक करिये थोड़ा ब्रेक भी हो जाता है हमारे लिए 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 लि अल्यात भजी में लि法ाने हूड़ों नहीं हुकिता भूछ bist आज कीख़ीमा ली लड़ों कि इता ये आतज हैं अकार्यान की। दिए सिर्ड एषयर इंते हम भडार्याद अल्वाइक हम अलादून वाल्वीन हम लिएमानाति हम वाहदि हम राओून वाल्वीन हम अला सलवाति हम युहाफिजून अलाइक हम वारिफून अल्वीन यरितूनल्फीन हम फिहा खालिदून वलक खलकना लिंसान मिन सुलालति मिन तीन थम जालना हु नुफता फी करार मकीन थम खलकना लुफता उलकता फखलकना लुफता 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 पारक अल्लाहु अहसनु खालिकीन। थुम्म इनकुं बाद धालिक लमय्यितून। जी अवास नहीं आ रही। जी जी बहन अभी आएगी। दिलावत थी अभी तकुछ। सुरे मुमिनून हम देख रहे हैं। सुरे मुमिनून है। जो के हमारी सीरीज की मतवातिर हमने सुरे पढ़ते आये मक्यी सुरत। इस सीरीज की मक्यी सुरतों की सीरीज की लास सुरत है। जो साथ सुर्थ मतवातिर मक्यी सुरते आई है। इसके बाद सुरे नूर आने वाला जो के मदनी सुरत थी। तो जैसे कि हम सब को पता है मक्की सूर्थों की कुपसूर्थी क्या है पिछले खौमों के अंजाम से यहां पर इवरत हासिद करनी है अपने अखीद तौहीद और आखिरत पर इमान लाकर मुहामस से लिल्ला और अस्टन की दावत को खुबूल करना है बामल बुमिनीन बनकर अपनी फलाः पाना है और जन्नत के वारिस वही लोग होंगे जो असल टाइप ऑफ मौमिन बनकर जिन्दगी गुजा रहे होंगे तो जन्नती मौमिन के सिफात जो है आयत नमर 111 सारी एक से लेकर 11 तक बताएगे तोटल आयत 118 है और इसके हमने मकी सूरत है यह हमने देख लिए तो अल्ला तलग करने के काम भी बहुत सा जिसको आहकामाद हमें बताते है तो ये बहतरी नहकामात थैं नभी करीम रदाब स्थिते मुबारक का मफोम भी आएकिन बीकरीम स्थित आहित की मैवेने के कारिक्टर देखना है तो बो न जो आना शुरू के भिएरा आयतो को देख ले के मतलूब अल्ला का इंसा कैसा होता है तो अल्ला तल्ला फुर्मा दे हैं बिसम लार्मानी रहिम खद अफलहल मौमिनों यकीना पला पाई है एमान लाने वालों ने जो अपनी नमाजों में खुशुश त्यार करते हैं कौलिटी देख लीजे लगुयात से दूर रहते हैं जकात के तरीखे पर आमिल होते हैं अपने शेमगाओं की हिफाज़द करते हैं सिवाए अपनी बीवियों के और अन ओर्टों के जो इनकी मलक में यमीन में हो कि इन पर महफूस ना रखने में वो काबल मलामत नहीं हैं अलबता जो असके अलावा कुछ और चाहे वही ज्यादती करने वाले हैं अपनी अमानतों अपने एहदों और पैमान का पास रखते हैं अपनी नमाजों के निफादत करते हैं और यही लोग वारिस हैं जो मीरास में के दोस्त पाएंगे और वो हमेशा रहेंगे जल्दी से ज्यारा कॉलिटी क्या क्या बना है नमाज मे अगर वो आ Żaden wellah के सामने हाजिर होते हैं तो ऐसं हो खड़े होना कि इसी बड़े आखा के सामने जब हम खड़े होते हैं अद्ए अली के बारे में आता है कि जब वो नमाज के लिए लिए HUS के लिए हमारा अल्लाह से कनेक्शन किता है, अल्लाह मुनाफिकों की नमाज के बारे में क्या बोले, पूछ दे सुतों में पढ़कर आए, कि ऐसी नमाज पढ़ते हैं कि हार्डी दो थिर्मेंबर समंधिंग आप अल्लाह स्पानात, जिकर भी नहीं करते हैं, वेसी नमाज ह elas तो खुछ्छेत वाली नमाज में अल्लाह बनाे से क्वांडेक्ट में आता हैं और व के बाते हैं, और कितना kontroll अ क्या बाता है और अप just app करदे को अ या फिर इस तरीखे से जो भी जो चल रहे हैं वो तमाम चीजे अगर यूज करना है तमाम चीजों को अगबाराद भी लगू में आता है अगर हम उसके ओवर टाम स्पेंट कर रहे हैं तो यह चीजें को करेक्ट टाइम पर यूटिलाइस करना औल देट इसको अपनी समझने क बन जाते हैं वेराज अगर आपको जरह बेहत्याती से यूश करो तो घरान जलने का बाज बनता है अगबारा में देते हैं आए गया गया प्रटी आए गया दिन कार जल गई यह जो आग है उस तरीके से यह चीज़ हैं यह जो मीडिया है उसको वाइस ही उसकरना है मौमिन से भी हम अच्छे चीज़े निकाल सकते हैं लोगों को अधर अधर अल्ला की तरफ माहिल करने का जरिया बनते हैं और अधर दैन वह महपीले हो गए विंडो शॉपिंग्स हो गए चुछ चैट हो गई फुजूल इंके उनके बाता हो गए खिस्से हो गए कहानिया हो गए गए हैं तस्किया भी करना अपने पूर यू प्यूरिफाइब करने की कोशिश करते रहे ना प्लैस अपने माल को भी प्यूरिफाइब करना चाहिए क्योंकि उसमें लोगों के हमारे हगदारों का हाख रख है उसको आदे कर इंसान जो है ना साफ सुतरा हो जाता है के तालुक से क्योंकि मैं रोज सोच रोगों कुछ बोला है टिप्स देना है टिप्स अपने लिए भी लेना इंपक्त लेकिन वह टाइम ने रहा इंशाला इंशाला ला ताला हम इसको डिसकस करेंगे दो दिन पहले रमज़ान से ताके हम प्रैक्टिकल टिप्स लें जगा जो जरूरतमन है उन लोगों को जाना वक्त पर पहुंच जाए है और एक अन्यांस्मेंट है जो बहने कोईट में रहती है आयमे की तरफ से हर साल जो हैना सुभान अल्ला यह रमजान किट हम लोग जो हैना सर्क्लेट किये जाते है तेरा केड़ी है साल उसका पैकेज रखा सुभान अल्ला एक घर को पूरा सहरी और इफतार करा सकते है उसमें चावल है दाल है गी है और टेल और चकर मतलब बेसिक इंग्रीडेंस जो एक जरूरत मन्द हैं तरी तो पर काइंड ऑफ परसन के लिए वह इंतिजाम किया गया है तो सुभान अल्ला थर्टी डेज अपनी पॉकिट मेहन अशार को तो मनाना है लेना है प्रस अपनी पॉकिट मनी से देने की कोश्चिश कर दिये ताकि हम जितना इखलास की निकी करेंगे उतना जो है ना इंशालला अजर हमारा ज्यादा होगा अल्ला तल्ह हम सबको मौका दे देने वालों में शुमार रप को बोलता फरमाएं जिसको भी देना है इंशालला अपने नाम लिखा सकते हैं हमारे वाटसप ग्रूप पे एड्मिन के हैं कोई भी एड्मिन को आप राप्ता कर ले इंशालला आपको पर्सनर डीटेल्स मिल सकते हैं जो बहने इंडिया में उन लोगों के लिए क्या जरिय करता है अपने चीजों की भी फास्त करता है लोगों चीजों से अपना बच जाता है नहीं बहुत ज्यादा जो है ना जिना की तरफ ले जाने की जिना की तरफ ले जाने वाली चीजों से भी बचता है तो यह जो फुजूल खर्चिए देखे माल जमा करकर रहें फुजूल पैसे जमाव रहा है लगवात में मुलविज है तो इनसां थर्ड क्याटेगरी जो गड़े में गिरता वो है बेशरमी के कामा करना अपने आपको जो है न यह लेवल के जो है न गलत चीजों में लस्ट में और जो है न इस तरीखे के गलत रिष्टों में गलत रिष्ट क्या क्यों फ्यू कॉलिटी से अपनी आमानतों और अहद में कमिटमेंट के तालुक से आपने बहुत बढ़ा है मोमिं जो भी कमिटमेंट करता उसे निवाने की हत्यु लमकान कोशिश करता देखेंगे करिंगे बला तो मुसल्मान इससे बदनाम हो जाते है मैं और आप जब मु चोटे-चोटे वादों को चोटे-चोटे कभी स्पेशली विन वी डूइट विन वी डूइट नॉन मुसलिम उन्हों कुरान पड़ को नहीं देख रहे हैं उन्हों मेर को आपको देखकर समझतें के इस्लाम क्या बढ़ते हैं इनके रिलीजिन में बहुत बेशर्मी है हमा आपको commitment का लिहाज करना शर्म हो है रखना है और अकेले में जो आला के साथ राप्ता रखना है नमाजों के जरीये से हिपाज़त करने की बात आए आगे सूर्तों में नमाज की बात आ रही है इन्शाललब मैं वहां पर उस चीज़ को बताने की कोशिश कर यह हो आगे चलत को अला सुछारा अला दबल टीबल और जन्न तो फिर दोस के बारिष पूर्ण अला में इखलास रटा पर्माएं अल्ला मरी निकियों को खुबल फरमाएं और हम सब के लिये ला जन्नत के बता पर रहा है वे शक्क अल्ला हमें साफ कर देए लात पाक साफ कर कर लिए वैसे लोट्रे की शकल बनाए फिर भृति बनाए बनाए पिर यह बनाए पर घोष चड़ाया फिर इसे एक दूसरी ही मखलूव बनाकर प्र पूर इस स्टेजेस्ट ऑ पी टिलर जी जो लोग इस चिसको जानते जो नहीं जानते जानने का अश्टियाख रखते हैं कोल कर पढ़ लीजें अंदर मा के रहम में कैसे कैसे स्टेजर्स आते हैं जो गैनिक पढ़ने वाली बेहने हैं जो इसमें जानते हैं महारत रखते हैं वो समाम चीज़ें इतना ज्यादा एड़ान्स है कुन बुलना है यह चोदा सो साल पुरानी कित तो उठाए जाओगे और तुम्हारे उपर हमने साथ रास्ते बना हैं तखली के काम से हम कुछ ना बदल ना थे और आस्मान से हमने ठीक हिसाब के मताबिख एक खास मिगदार में पानी उता रहा है और से जमीन पे बेहना दिया और जिस तरह चाहे गायब कर सकते हैं पिर इस पानी के जरिये से हमने तुम्हारे हमने तुम्हारे लिए खजूर अंगुर के बाग पैदा किये तुम्हारे लिए इन बागों में बहुत से रजीस फैल पैदा करिया और उनसे तुम्हें रोजी हासिल करते हैं और वो दर्ख भी हमने पैदा किये हैं जो तो तुरे सी सब्सक्राइब करें इसके पर अगली बार हम इंशाला अपने स्टेडिस के पर करते हैं क्योंकि एवरीधिंग जो आना मुझे और आपको अपने मां के अंदर अला की तरफ जूपो कायनत को देखो ला के ताबे हो जाओ खाने पीने की चीज़ों को घर करो ला की ताबे हो ज सीरत मिला हैं अदरवाश सिर्फ खुरान पड़े तो हिदायत ने मिलती देखने से भी गोर फिकर करने से मुमिन हर चीज में ला की निशानियां तलाश करने मुमिन होता है तिना अकलमंद इनसान होता है मुमिन और हक यह है कि तुम्हारे लिए मौविशों में भी एक सबसे बड़ा खालिक है और सबसे मड़ा मालिक है और जो भी चाइस रहती है उसी की तरह रूजू करने वाले हैं वह सारी निशानिया लेट्स गो आगे चलते हैं आयत तुम्हारे लिए कोई माबूद नहीं हो इसके खाम में इसके खाम के जिनसादारों ने माने से इंकार कदिया है वो कहने लगे कि यह यह शक्स कुछ नहीं है मगर एक बशर तुम ही जैसा है इसकी गर्ज यह है कि तुम पर बड़तरी हासिल करें दुनिया वाले क्या समझते वालों है इन्हों यह बोल को हमां को अपने अपने कंट्रोल में करना चारें अपने लिए असल उनको पता चैने रहता है जो सही अल्ला वाले रहते वो सिर्फ और सिर्फ अल्ला के पास में इस्समालों है उनको मशूर होना है उनको नुथ करिम स्धों को of करेते तक और को ये होना तो ये ले और ये ले ले ना दे सेम मेंटालिटी नुह अलएसलाम के जमाने में भी थी सेम मेंटालिटी अभी भी भी चरी खयामत तक भी ये समझते हैं कभी भी किसको बना हाँ इंको कुछ तो भी गरज होंगी अल्ला तला हमें मुखलिस बना है लोगों को अल्ल दादा के वक्तों में सुनी ही नहीं थी ये बश्रत रसूल बनकर आये हैं कुछ नहीं कुछ नहीं बस इस आदमी को जरा जुनून लायक हो गया है कुछ मुद्ध और देख लो शायद कि हफाखा जाए नून असलाम ने कहरा परवर्दिगार इन लोगाने मेरी तकजीब ती ह और इन पर अब तु मेरी नदफ खाला रभी इन सुनी बिमा का जबून इस चीज़ को हैलेट कर लिजा है नमर ट्विट्टी सिक्स है जो के दूआ सिकाए गई है मुनू अलाइसलाम नव सो पचास साल के बाद में इतना मतलब उनको फ्रस्टेशन कर दिया थे सता सता के उ हमने इस पर वही की के हमारी दिंगरानी और हमारी वही के मताबिक कष्टी तियार करो फिर जब हमारा हुकम आ जाया है और तो नूर उबल पड़े तो हर खिसम के जानवरों में एक एक जानवर जोड़े कर लेकर इस सवार हो जाओ और अपने वहल एहल एहल को भी साथ ले हो जाएगा तो कहे तो कहे शुकर है उस खुदा का जिसने हमें जालिमों लोगों से निजात फरमाई है और कहे के परवर्दिगार मुझको बर्कत वाली जगा में उतार और तो बहत्रीन जगा देने वाला है ये भी दूआ है इस जिसको भी हैलेट कर लीज़े आयले नमर नाइन और थर्टी में वकुल रब्बे अन्जिली मुबारकों वा अन्ता खेरुल मुझकुलीन इन्ना फी जालिक अला आयाते वा इन्ना कुन्ना मुबतलीन अल्ला तो बहत्रीन जगा देने वाला है कभी भी हम सफर पर जा रहे हैं एक जगा से दूसरी जगा जा रहे हम जालिम लोगों के पस नपने कूली को जा लाँ पिर हमिखे खैर वाली जगह पर ले जगा जगा और बरकत जगे जगह पर बसा दे। यह उतारणा ऋजिधिना इनिखुर में जखें के हैं उझजार के साथ इजग्ध और इकराम के साथ जीना नसीब करे उसको है उतारना का मतलब ये तश्री मिलती है आगे है नमबर 31 में अला तरह इशाद परमाते हैं इन खिस्वों में बड़ी निशानिया है और आजमाईश है आजमाईश तो हम करके ही रहते हैं हम इन के बाद इन के बाद हमने एक दूसरे दोर की खौम उठाई है फिर इन में खुद इनी की खौम का एक रसूल भेजा जिसने इन्हें दावत दी है कि अल्लह की बंदगी करो तुम्हारे लिए उसके सिवा कोई और माबुद नहीं है क्या तुम ड़ते नहीं हो इसकी खौम ने जिन सरदारों ने इमाने से इंकार कर दिया आखरती पेशी को जुटलाया जिनको हम ने दुनिया की जिन्दगी में आसुर्दा कर रखा था वो कहने लगे कि यह शक्स कुछ नहीं है मगर एक बशर तुम झी जैसा जो कुछ तुम खाते हो वही यह खाता है और जो कुछ त हो जाओगे और हट्या का पंद्रा कर यह झाओगे उस वक्त निकाले जाओगे बाइद नहीं बिल्कुल बाइद है यह वादा जो तम तुम से किया जा रहा है जिन्दगी कुछ نہیں ہے مگر بس یہی کہ دنیا کی زندگی ہے یہی ہم کو مرنا ہے اور یہی ہم کو جینا ہے ہم ہرگز اٹھائے نہیں جانے والے ہیں یہ شخص خدا کے نام پر محض جھوٹ کر آئے اور ہم کبھی اس کو ماننے والے نہیں ہیں رسول نے کہا پرودگار ان لوگوں نے میری تقزیب کی ہے اور اس پر اب تو ہی میری نسلت فرما جواب میں اشاد ہوا کے خریب ہے وہ وقت جب یہ اپنے کیے پر پشتائیں گے آخر کار ٹھیک ٹھیک حق کے مطابق ایک ہنگامہ عظیم نے ان کو آ لیا اور ہم और दूर होजा जालम, इनकार करने वाले के त्ष्माम को कित्रों की तरह अजाब बना कर जाद भी मुसलमनों की टिदाद है तो हमारी उख़त और हमारी क्या high ऐह्मियत हैं, लिbaby है कहीं कत्रे की तरह अजाब तो नहीं आ आया फिर अपिर हमने उनके बाद दूसरी खौमों को उठाया कोई खौम ना अपने वक्त से पहले खता हुई थी और ना इसके बाद ठैर सकी है फिर हमने पैंदर पे अपने रसूल बेजे जिस खौम के पास भी इसका रसूल आया है उसने उसे जुटलाया और हम एक के बाद एक हला करते गए हैं अताके इनको बस अफसाना ही बनना का छोड़ जा फटकार उन लोगों पर जो एमान नहीं लाते लाते हमें फटकार से बचाया और एमान लाने वालों में शुवार फिर हमने मुसा और उसके भाई हारून को अपनी निशानिया और खुली संनत के साथ फिर फिरान के पास एलान सल्तन की तरफ भीजा मगर उन्होंने तकबर किया और बड़ी दून की ली कहने लगे कि क्या हम अपने ही जैसे दो आदमियों पर एमान ले आए और आदमी भी आदमी भी वो जिनके खौम हमारी बंदी है पस उन्होंने दोनों को छिटला दिया और हला आहि हमने आते हैं यही चीज़ जोना मुझा और आपको यह लेसें लेना है ल्लह ताला ने अगर अगर हमारे को को समझ दी है तो मैं और आप इसको इस्लाम को थामने वाले बने क्योंकि क्या समझते मालों है जैसे लोग दीन वाले वाले बनेगे वैसे ही दीन का एक नकशा बन शुरू होता है तो अल्・・ से लिये तो तो तीजी साल पूरा च्छाराम से डिग्रिया निकलने सब निकल जाए लेकिन अगर इधर से ग्रेजजिशन से भिली है तो आराम से दस साल पाँ स्थ शाल सास साल लगा ड़ते तो इतना वक्त कड़ी मेनत करके हम दुनिया के डिग्रिया झब हासिल करते हैं अल्ला का दीन हासिल करने के क्लिए अगर हम कम्fa delle हो कर दो से थीन वाले लोग देंगे तो दीन की वही शकल हमार्शने में पेश्कर ने शहीं इसलाम पैश्करने वाला बना दिन बेशक बेश्च वा तुद्ध मंतशा वा तुद्ध मतशा इस्ज़त और जिलत लव की तरफ से अर जोब मुसा को हमने किताब अता फर्माई थी ताके लोग से रहनमाई हासल करें और इन की मा को हमने एक मुजी से डरो मगर बाद में लोगों अपने दिन में आपस में टुक्रे टुक्रे कर दिया और हर ग्रोख के आज जो कुछ है उसी में वो मगन है अच्छा तो छोड़ो छोड़ो इन्हें और डूबे रहें अपने गफलत में एक वक्त एक कास तक चाहिए समझते हैं कि हमने इन्हें माल और अलाद से मदद दिये जा रहे हैं मदद दिये जा रहे हैं तो इन्हें भलाईयां दे रहे हैं यद है नहीं असल मामले का इसका शवर नहीं बहलाईयों की हितरा दौड़ दरओने वाले और और सबhr尽 करने करके इन्हें पाने वाले तो दरह हएंगि खärt वोग हैं जो अपने रफ के तरह काफ काफ रखते हैं और जो अपने रफ के आया पर इमान लाते हैं जो अपने रफ के लिंग रफ के साथ किसी को शरीक नहीं करते इन चीज में कवाल Reese δिके भाइत न्म Intel सिक्स से लेकर फिफ्टी शुवानात्य दो सोंच के लगा कर दिया direct हम समझतें कि इसके पास्माझ जादा है जिसके पास ओलाद जाद है जिसके पास प्रॉपर्टी확ों है एंहों इन्हों यह नौं इन्हों और सब्हखत कर के पालेने वाले साबश ऑ खश रॉनों $ passé गुषैर के साथ अल्थ की तरफ बढ़ने वाले और अपने खौफ exclusive सब्सक्राव मुम्हाम ड़ने वाला रहता मुम्हामिन कमजूर है था नहीं पाले तो दो टिका प्रत्वARK एक बोले तो पुर री तोई सुना सकते हैं, बट ला के खौफ से अपनी जबान को कंट्रोल करना, ला की खौफ के लिए उस महफिल को छोड़ के लिए, गेर रहता ला का खौफ, यह नहीं के खौफ के खतर कमजोर पड़े, ला के खौफ के साथ, मुझे और आपको लोगों से डील करने का सदीखा उनके हख देना, ला के खौफ के साथ रात मुफना, ला के खौफ के साथ भूब बरदाश करना, ला के खौफ के साथ जो हना नमाज लाता करना, ला की खौफ के साथ जो हना नमाज लाता करना, ला जिससे बहुता है कि अपने रब पर इमान लाते हैं और अपने रब के कबुर ने मैसे सुष्पना हाँ इत्ते पारे खतम हो इत्ते रोजे रही इत्ता लंबी-लंबी नमास पढ़ी इत्ता में खेरात करी उनको ते कर भी उनके अंदर बेचाना है अच्छी करकर भी मखबूलियत की खौफ रखना और अच्छी तर उमीदे रखना बलके तकबूर और घुमर्ड में ने पड़ जाना सुभानला अच्छा प्यारा अल्ला ने डिस्क्रिप्शन दिया है वही भलाईयों के तरफ दोड़ने वाले और सब्सक्रिप्शन करके इन याँ पर अल्ला ने प्यू कॉलिटिस को डिस्क्रिप्शन है हम किसी शक्स को उसकी मखदरत से ज्यादा तक्लीफ नहीं देते हैं और हमारे पास किताब जो हरहाल जो एक जो हर एक कहाल ठीक ठीक बता देने वाली है और लोगों पर बहरहाल बहरहाल जल्म बहरहाल नहीं कि जाएगा मगर ये लोग इस मामले से इस मामले से बेखबर हैं और और इनके अमल भी उस तरीखे से उस तरीखे से जिसका उपर जिकर किया गए मुख्तलिक हैं वो अपने अपने ये कर्टूत ये चले जाएंगे यहां तक कि जब हम उनको उनकी अईयाशों को अजब में पकर लेंगे तो फिर वो फिर वो फिर वो डखराना शुरू कर देंगे अब बंद करो अपने पर्याद वो फोगान हमारे तरफ से इनके कोई मदद नहीं की जाएगी मेरी आयाद सुनाई जाती थी तो अपने रसूल के आवास सुनते और उल्टे पाउं फागने लगते थे अपने घुमंड में उसको खातिर ही नहीं लाया करते थे अपनी चौप आलों में उपर से चौप आलो हैं हमारे घर में यह चार रहा हम मोज में बिजी हैं यह सदा उनके पास बहांने लिए क्या इतने प्रॉफिट्स गुजरें किते उनके बच्चे थे हर एक के पास मस्रूफियत नभी करीन से लिए तो मन उफ दा मोस्ट बिजिएस परसन थे लेकिन अल्ला के खातिर निकलन कोई भी एक free time जिंदगी कर सन्याने वाला हाँ यहां से यहां तक free time है तुम ज़ौदीन का काम करो तुम ज़ौदीन का काम करो तुम ज़ौदीन का काम इसी मस्रूफियत की जिनगी में मुझे और आपको वक्त निकाना है पहले हम college life में थे busy थे जादी ही तो वी हम इज़ लिए time center if we are saying that मुझे कुरान पढ़ने के लिए सीखने के लिए time नहीं है इसका मतलब हमने prioritize नहीं किया बंदा जिस चीज को prioritize कर लेता है उसके लिए जरूर टाइम निकालता है जरूर बजरूर इती मसरूफ थी लेकिन में बराबर रही देखो बोलते हैं हम अपने फ्रेंट्स को इस दा साइम हम महबत करते हैं तो हम टाइम निकाल ही लगते हैं देख लें कि हमारा और भी हमें हमारे तोर करने वाला बना है और उसकी आयतों पर समझ कर अमल करने वाला बना है या वो किसी ऐसी बात लाया है जो कभी इनके असलाफ के पास ना आई थी या ये कि अपने रसूल अपने रसूल से कभी ये वाखिफ ना थे कि उनका जाना आदमी होने के बास उ ये कि इस बात के खायल हैं कि वो मजनून है नहीं बलके वो हख लाया है और हख ही इनकी अक्सरियत को नागवार है और हख अगर कहीं इनकी खायशात के पीछे चलता तो जमीन और आस्मान की सारी आबादी का निजाम दरहम बरहम हो जाता था नहीं बलके हम इनका अपना ही ज जिकर आया यह जो कुरान है कि को डिसक्राइब कर रहे हमारे बारे में हमारा जीना हमारा मनना हमारा पास्त हमारा पेट में रहना हमारा मरने के बाद उठाया जाने का मनजर सब कुछ हमारी और अखलमन अदमी और बेखफ अदमी के बेच में डिफरेंस समझ लीजे इस आयत करेंगा 71 आयत वे यह बात अच्छे से आज की याद रख ले मेरे और आपके लिए है कि एक अदमी है इस एक अदमी है या एक बच्चे दो दो बच्चे इस जांपर ले लेते हैं एक बच्छा रहता उस पहम क्या बलते हैं सो रुपे की नोट है यह तुम्हारा इनाम है समाल के अधने बच्चा क्या करता लेक जाता उठाओ को रखता अलमारी में रखो बलकर उठाकर अका रपनी चिस का ख्याल रखता एक बेखोब बच्चा क्या करता मालों ले दे ख доख लोग्ाशनी तो ऑपने पिना दो बच्चे जो उतनी आशवारने रखते आर जिस को Cavill दल जिकर किया है वो समझता है उसको एहत्माम करता है उसको अमल करता है अपनी जिंदगी में उसे पेवस्त करता है वेराज बेखुफ इंसन कि इसका जेड़ातर हो रहा कि कि इसके बारे में बातंग कर रहें यह कांड ओफ करेक्टर वो होता है अपने जिकर से मूँ मौने वाले नहीं होते हैं रूभा पारावर मुकमिल होता है यहां पर सेवेंटी वन पर इंशालला साटेड़ के दिनि इन शेला हम यह नहायतों को मकमल करके वक्त अगर इजाज़त देता है तो सूरे नूर की पीपीटी देखते हैं या फिर वक्त अगर खतम हो जाता है सैटर्डे की दिन क्योंकि हमारा डेमो वरक्शॉप भी है इसके उपर जो अभी एनॉंस्पेंट हुआ था ना जनाजे की तच्वीन यानि उसके पर तमाम चीज करें वक्त दे सहुलत दे तौफिक दे और इन चीजों में रुकावट आने वाली की रुकावटों का अल्ला ताला दूर राता फर्माए थोड़ी से दूआ कर लेते हैं हमारी बेहन एक बेहन है जो हमारी क्लास के साथ यह उनके सास का इंदखल हुए है इंशाला दूआ के